धनू रासी वालों का आजे का रासी फल यानी की दो जुलाई दो हजार बीस का रासी फल तो नमशकार मित्रों आईए आजी के वेडियों की सुरुआत करते हैं लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ दो जुलाई दो हजार बीस के पंचांग के बारे में आज तिथी है दुआदसी नक्षत्र है अनुराधा पक्ष है सुक्ल पक्ष और दिन है गुरुबार आज के दिन सुर्य उदय हो रहा है पंच बज के 27 मिनट में और सुर्यास्त हो रहा है साथ बज के 22 मिनट में रितू है वर्षा और आज का दिन काल है तेरह घंटे 55 मिनट 43 सेकेंड का महिना है आसाध आज के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बज के 56 मिनट एम से 12 बज के 55 मिनट पी एम तक और असुभकाल सुरू होता है 10 बज के 5 मिनट एम से 11 बज के 1 मिनट एम तक और दुबारा है 3 बज के 40 मिनट पी एम से 4 बज के 35 मिनट पी एम तक राहुकाल सुरू होता है 2 बज के 9 मिनट पी एम से 3 बज के 54 मिनट पी एम तक और दिसा सूल है दक्छिन दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग मित्रों इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाय है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें लेकिन सबसे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके स्वास्त के बारे में, मित्रों स्वास्त के द्रिष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए अच्छा और बेहतर रहेगा आज के दिन आपके दोस्तों से आपकी तारीफ कुछ ज्यादा ही सुनने को मिलेगी और इस वजह से आज के दिन आपको मानसिक सान्ती की प्राप्ती होगी और आपके शुवास्त में कहीं कोई शमस्या, कहीं कोई बड़ेसानी नहीं होगी वैसे अगर आपके धन संपती की और देखा जाए तो पैसों के दृष्टी कोन से आपका शमय शामानी रहेगा आज के दिन अगर आप कहीं भी धन शम्पती का निबेस करना चाहते हैं तो निबेस करने से पहले जिस फिल्ड में आपको जाना हो उस फिल्ड के एकसपर्ट से आप मिलें उनसे बात करें और आज के दिन उस अनुभभी व्यक्ती के सलाह मसबरा पड़ ही आप निबेस करे अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले वक्त में आपको पैसों का फाइदा होगा और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको पैसों का नुकसान जहिलना पड़ेगा इसके बाद है आपका पाड़िवारिक जीवन मित्रों पाड़िवारिक जीवन के दृष्टी कोन से आपका शमय शामाने से बहुत जयादा नीचे है आज के दिन हो सकता है तो आपके पिताजी के साथ आपका बिहेवियर थोड़ा बहुत उपर नीचे हो जाएगा हो सकता है आज के दिन आपके पिताजी का बरताब कुछ जयादा ही तल्ख हो लेकिन अगर ऐसा होता है फिर भी आज के दिन आपको शांत रहना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका पाड़िवारिक जीवन और आपके घर पड़िवार का माहौल खराब ह हो जाएगा इसके बाद है आपका प्रेम संबंध है तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से भी आपका शमय शामानी रहेगा आज के दिन आपका प्रेमी या आपकी प्रेमी का अपने मन की बातों को आपके शामने में खुल कर नहीं रख पाएगा और इसी वजह से आज क आज के दिन आप दोनों का शंबंध ज्यादा अच्छा नहीं रहेगा। यानि के धार्मिक जगह पर आप दान कर दें अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आज के दिन आपका शमय सान्दार हो जाएगा। आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है पारदर्सी और गुलाबी आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है आठ यानि की एट तो मित्रों यही था। के आज के दिन का रासी फल इस बेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और बेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद जैसी आराम।